दीप मॉर्निंग सीपीआई का आंकड़ा बहुत महत्वपूर्ण था। क्या निकल के आया है कैसा इम्पैक्ट हुआ है और ये जो रिएक्शन आया ये क्यों आया है?
एब्सोल्युटली उम्मीद के विपरीत आपने रिएक्शन बाजार में आते हुए देखा है क्योंकि उम्मीद से तो ज़्यादा ही हाँ। आया है वो तो कोई छुपा भी नहीं सकते बट बाजार ने रिएक्ट नहीं करा है। आज सुबह भी देखिए ग्लोबल मार्केट्स आपको अच्छे मूड में दिख रहे हैं फ्यूचर्स ठीक ठाक ट्रेड कर रहे हैं गिफ्ट निफ्टी आपका ठीक ठाक ट्रेड कर रहा है एशिया में भी आपको अच्छा ट्रेड होते हुए दिख रहा है जापान तो ऑफकोर्स नई ऊंचाइयों की तरफ मूव कर रहा है। और अमेरिकी बाजारों की भी बात करें तो कल शाम तो ऑफकोर्स थोड़ी वॉलेटिलिटी आई बट कुछ ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया। पहले मैं आपको डेटा बता देता हूँ फिर बाजार के एक्शन की बात करते हैं। दिसंबर की महंगाई अनुमान से ज़्यादा आई है, इनफैक्ट अनुमान से काफ़ी ज़्यादा आई है। 3.1 परसेंट थी नवंबर में, वहाँ से बढ़कर 3.4 परसेंट पर आई है। अनुमान था कि 3.2 परसेंट आ सकती है, तो अनुमान से भी ज़्यादा आई है और वैसे भी ये बढ़कर आई है। मंथ ऑन मंथ बेसिस की भी अगर आप बात करें तो 0.3 परसेंट की बढ़त यहाँ पर दिखी है, अनुमान 0.2 परसेंट की बढ़त का था। तो उस हिसाब से देखें तो डेफिनेटली अनुमान से ज़्यादा आपको यह आंकड़ा आते हुए दिखा है। कोर inflation, इसकी भी बात करते हैं। कोर inflation आपका 3.9 परसेंट का था पर आया है, अनुमान 3.8 परसेंट पर था। तो एज सच ये भी थोड़ा अनुमान से ज़्यादा ही आया है, बट मई 2021 के बाद पहली बार आप देख रहे हैं कि कोर inflation 4 परसेंट के नीचे है, तो फिर भी कूल ऑफ हो रहा है। पिछले महीने 4.1 परसेंट का था तो उसके मुकाबले 3.9 परसेंट पर आया है, तो कूल ऑफ के संकेत आपको डेफिनेटली यहां पर दिख रहे हैं, हालांकि अनुमान से ज्यादा आया है। हाउसिंग inflation, इसकी वजह से हमने देखा है कि ज्यादा प्रेशर इस बार महंगाई पर आते हुए दिखा है, बट ओवरऑल बेसिस पर देखें तो बाजार ने इस पर रिएक्ट ज्यादा नहीं करा। इनफैक्ट 10 साल की बॉन्ड यील्ड जो पिछले एक हफ्ते से 4 परसेंट के ऊपर टिकी हुई थी, वो इस डेटा के बाद 4 परसेंट के नीचे चली गई है। तो आप एक्सपेक्ट करेंगे कि इस डेटा के बाद बॉन्ड यील्ड पर उछाल आना चाहिए, उसके बजाय आपने देखा ये बॉन्ड यील्ड एक्चुअली आपकी कूल ऑफ हो गई है। उसी के सामने फेड रेट कट की जो एक्सपेक्टेशंस हैं वहां पर भी हमने देखा मार्च में अब 70 परसेंट जानकार रेट कट की उम्मीद लगा रहे हैं। इस डेटा के आने से पहले पैंसठ परसेंट जानकार रेट कट की उम्मीद लगा रहे थे और एक हफ्ते पहले 60 परसेंट जानकार रेट कट की उम्मीद बना रहे थे। तो इनफैक्ट इन अनुमान से ज्यादा inflation आने के बावजूद आपने देखा है कि रेट कट की उम्मीदें और बढ़कर आई हैं। तो बॉन्ड यील्ड आपकी गिरी है, रेट कट की उम्मीद बढ़ी है, तो डेफिनेटली बाजार ने वैसा रिएक्शन नहीं दिया जैसा आप बढ़ती महंगाई पर आते हुए देख सकते हैं और स्पेशली अनुमान से ज्यादा बढ़ती महंगाई पर आप आते हुए देख सकते हैं। तो वो एक चीज हुई है। इक्विटी मार्केट में जरूर आपने उतार चढ़ाव देखा है, बट उस उतार चढ़ाव के बाद भी एकदम फ्लैट आपके लिए बाजार बंद होते देखे हैं। डाउ पर करीब पौने चार सौ अंकों की रेंज में कारोबार के बाद 15 अंक ऊपर आपका डाउ कल बंद होते हुए दिखा है, तो कुछ ज्यादा रिएक्शन डाउ ने नहीं दिखाया। S&P फ्लैट था, नैस्डैक भी आपके लिए फ्लैट था, इनफैक्ट इतना फ्लैट था आधा परसेंट, आधा पॉइंट ऊपर आपके लिए नैस्डैक कल बनते हुए दिखा। तो ये दिखा रहे कि कुछ ज्यादा रिएक्शन नहीं आया। और इनफैक्ट इंट्राडे की अगर आप बात करें तो डाउ और S&P दोनों ने नए रिकॉर्ड्स भी छुए हैं। तो इंट्राडे में तो यहाँ पर एक बार के लिए आपको नई ऊंचाई भी आती हुई दिखी और उसके बाद कूल ऑफ हुआ। स्मॉल कैप्स में थोड़ी बिकवाली जरूर आई, पौन परसेंट नीचे आपका रसल 2000 था, बट लार्ज कैप IT में एक्शन अभी भी बरकरार है।
हमने कल देखा माइक्रोसॉफ्ट ने एप्पल को ओवरटेक कर लिया है मार्केट कैप के टर्म्स में, तो अब दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी एप्पल नहीं माइक्रोसॉफ्ट बन गई, क्योंकि रिसेंटली एप्पल के शेयर में प्रेशर था, हालांकि माइक्रोसॉफ्ट में आपने एक रैली देखी है। बैंक शेयर्स में कल तो आपने सुस्त एक्शन देखा है, बट आज काफी इंपॉर्टेंट डे रहने वाला है क्योंकि अर्निंग सीजन ऑफिशियली US में आज स्टार्ट हो जाएगा और चार बड़े बैंक्स के नंबर्स आज ही आने वाले हैं, JP Morgan, Citigroup, Bank of America और वेल्स फार्गो। इनके नतीजे आएंगे तो उस पर आप देखेंगे कि एक बार बाजार रिएक्ट कर सकते हैं। साथ ही इनका आज प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स का डेटा भी आने वाला है, जो इनकी होलसेल महंगाई आती है। रिटेल महंगाई तो अनुमान से ज्यादा रही, हालांकि बाजार ने रिएक्ट नहीं किया। अब होलसेल महंगाई कैसे आती है उस पर सबकी नजर बनी रहेगी। यूरोप की बात करें तो यहां पर कल कमजोरी थी, आधे से एक परसेंट कल यूरोप के बाजार जरूर आपको फिसलते हुए दिखे हैं। कच्चे तेल में कल दो परसेंट का रीबाउंड था। मिडिल ईस्ट में तनाव फैल रहा है। ईरान से इराकी तेल जो टर्की जा रहा था उस जहाज को एक जब्त कर लिया गया है, तो काफी कुछ एक्शन हुआ है कल रेड सी में भी। तो कच्चे तेल में आप देख रहे हैं अब 79 डॉलर्स के आसपास ब्रेंट आपको आते हुए दिख रहा है। गोल्ड, सिल्वर, मेटल्स यहाँ पर दायरे का ही कारोबार था, थोड़ा सुस्त एक्शन आपको दिखा है। एग्री कमोडिटीज में मिला जुला ट्रेड था। डॉलर इंडेक्स ने भी इस डेटा पर ज्यादा रिएक्ट नहीं किया है। तो ओवरऑल महंगाई तो अनुमान से ज्यादा है, बट बाजार का रिएक्शन वैसा नहीं आया जैसा आप बढ़ती महंगाई पर यूजुअली देखते हैं। देखते हैं आज कैसा ट्रेड रहेगा।
ओके, चलिए तो बहुत।